दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वज़न को कम करने के लिए आप किस आटे की बनी रोटी खाएँ। साथ ही ये भी जानेंगे कि इस आटे में और क्या मिलाएँ जो आपके बढ़े हुए वज़न को, निकले हुए पेट को, मोटी कमर को, चर्बी को पिघला दे और साथ ही शरीर में कई सारी बीमारियों का इलाज करे। दोस्तों, वैसे हमारे घर में या फिर हर किसी के घर में गेहूँ के आटे से बनी रोटी खाई जाती है। आपको बता दूँ कि गेहूँ से बनी रोटी में ढेर सारी कैलोरीज होती है जो हमारे वज़न को बढ़ाती है। तो अगर आप वज़न कम करना चाहते हो तो सबसे पहले गेहूँ से बनी रोटी खाना बंद कर दीजिए। अगर आप वज़न कम करना चाहते हो तो हफ़्ते में तीन दिन बाजरे की बनी रोटी खाएँ और दो दिन रागी की बनी रोटी खाएँ। बाजरा और रागी आपको आसपास के किसी भी किराने की दुकान में मिल जाएगी। दोनों आप स्क्रीन में देख सकते हैं। आप घर पर ही पीस लीजिएगा इसका आटा या फिर आटा भी इसका बाज़ार में मिल जाता है। तो ये देखिए रागी है और ये है बाजरा। तो आप क्या कीजिए, रागी और बाजरे का जो आटा है ना वो पिसवा कर रख लीजिएगा। इस आटे में आपको मिलाना है दोस्तों कलौंजी और अजवाइन। अगर आप बाजरे के आटे में या फिर रागी के आटे में कलौंजी और अजवाइन डालकर खाएँगे ना, इसकी बनी रोटी खाएँगे तो आपके शरीर को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, कलौंजी और अजवाइन का सेवन सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। पुराने समय से लोग कलौंजी और अजवाइन का इस्तेमाल करते आ रहे हैं। इससे भयंकर से भयंकर बीमारियाँ भी दूर हो जाती है। इसके अंदर आयुर्वेदिक गुणों का खजाना भरा है। वैसे भी कलौंजी के बारे में कहा जाता है कि हर मर्ज की दवा है, यानी हर रोग की दवा है। और अजवाइन जो है हमारे पेट के लिए तो रामबाण है। अगर आपका मेटाबॉलिज्म स्लो है या फिर एसिडिटी की समस्या रहती है, खाना नहीं पचता है, खट्टी डकारें आती हैं, तो अजवाइन इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। ये पेट के लिए रामबाण होता है। आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदय में भी कलौंजी और अजवाइन के गुणों के बारे में बहुत ही अच्छे से बताया गया है। चलिए मैं आपको बताता हूँ रोटी किस तरह से आपको तैयार करना है, कितनी मात्रा में आपको कलौंजी अजवाइन मिलानी है और कौन सा आटा कैसे लेना है। तो आप सबसे पहले क्या कीजिए, अजवाइन और कलौंजी को बराबर मात्रा में लेकर मिक्स करके रख लीजिए, है ना। 50 ग्राम अजवाइन लिया हो तो 50 ग्राम कलौंजी ले लीजिए, ठीक है। अब मान लीजिए अगर आप दो लोगों के लिए रोटी बना रहे हैं ना, दो लोगों के लिए रोटी बनाने के लिए आटा गूंथ रहे हों तो उसमें आधा चम्मच की मात्रा में अजवाइन और कलौंजी के मिक्सचर को मिलाकर गूंथें और इससे बनी रोटी रोज़ाना खाया करें। आपको कब कब बनानी है रोटी? हफ़्ते में, यानी वीक में तीन दिन आपको बाजरे से बनी रोटी खानी है और बाकी दिन आपको रागी से बनी रोटी खानी है। और रागी के आटे में आप चाहें तो गेहूँ का आटा भी ऐड कर सकते हैं। आधा रागी का आटा ले लीजिए, आधा गेहूँ का आटा ले लीजिए, दोनों को मिक्स करके रोटी बनाकर खाइए। वैसे आपको बता दूँ, रागी और गेहूँ का मिलाकर आटा खाते हैं ना, तो इससे भी आपको बहुत से फायदे मिलते हैं। आगे की वीडियो में आपको बताऊँगा क्या क्या आपको फायदा मिलेगा। देखिए, बाजरे और रागी का रोटी खाएँगे ना तो इससे आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। इसे खाने से आपका पेट जो है देर तक भरा हुआ महसूस होगा, सेटिस्फेक्शन मिलेगा लंबे समय तक, आपको भूख कम लगेगी। इसके अलावा इससे शरीर को आयरन बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है, एनर्जी बहुत मिलती है और फैट बहुत जल्दी बर्न होता है। पेट से रिलेटेड बीमारियों के लिए यह रोटी बहुत फायदेमंद होती है।
कलौंजी और अजवाइन दोस्तों पेट में डाइजेस्टिव जूस को बढ़ाने का काम करती है। यह रोटी डाइजेशन को इम्प्रूव करेगी। पेट में खाना बहुत ही अच्छे से पचता है और पेट में गैस, एसिडिटी और कब्ज की प्रॉब्लम हमेशा के लिए दूर हो जाती है। इस रोटी को खाएँगे ना तो आपका मेटाबॉलिज्म भी अच्छा हो जाएगा। आप चाहें तो सिर्फ़ बाजरे की रोटी ही हफ़्ते में तीन दिन खा लिया करें। इसके अलावा बाजरे के आटे या फिर रागी के आटे में कलौंजी और अजवाइन मिलाकर खाते हैं ना तो इससे sugar, BP, high cholesterol control में रहेगा। शरीर में कहीं भी दर्द है, बॉडी पेन रहता है, कमर में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, या फिर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, गठिया की प्रॉब्लम है, तो इसमें भी आपको फ़ायदा मिलेगा। इस रोटी में कैल्शियम के अलावा प्रोटीन भी भरपूर मिलेगा। अगर आपके जोड़ों में दर्द है, घुटनों में दर्द रहता है और साथ साथ में मोटापा भी है, तो आप रागी से बनी रोटी खाया करें। वीक में तीन दिन रागी के आटे से बनी रोटी खाएँगे ना, तो शरीर में कैल्शियम की कमी बहुत ही जल्दी पूरी हो जाएगी और जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द के साथ साथ शरीर में जो बढ़ा हुआ मोटापा है वो भी कम होता हुआ दिखेगा। इसमें कैल्शियम के अलावा विटामिन डी भी होता है, जिससे हड्डियाँ मज़बूत होती है। साथ ही शरीर का इम्यून सिस्टम भी मज़बूत होता है। आटे में अजवाइन और कलौंजी मिलाकर खाएँगे ना, तो इससे खून आपका साफ़ होगा, ब्लड को प्यूरिफाई करता है, जिससे चेहरे के दाग धब्बे खत्म होंगे, चेहरे पे मुहासे वो खत्म हो जाएँगे और चेहरे पे अलग ही चमक दिखेगी। इसके अलावा भी इसके बहुत से फ़ायदे मिलेंगे। तो अगर आपको मोटापा है और साथ में शुगर है, बीपी की समस्या है, हाई कोलेस्ट्रॉल है शरीर में, या फिर हाथ पैर में दर्द होता है, जोड़ों में घुटनों में दर्द होता है, तो इस तरह रोटी बनाकर ज़रूर खाएँ। और अगर आपके शरीर में कोई बीमारी ना भी हो तो भी आप इस तरह बनाकर रोटी खा सकते हैं। आप नॉर्मली घर पर गेहूँ के आटे की रोटी भी बनाते हो ना, तो गेहूँ के आटे में भी कलौंजी और अजवाइन डालकर खा सकते हो। इससे आपका पूरा परिवार हमेशा हेल्दी रहेगा और कभी भी आपको पेट से रिलेटेड बीमारियाँ नहीं होंगी। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। ये जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट में बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इस जानकारी का फ़ायदा उठा सके। धन्यवाद।